सो गाइस, अगर आपका बजट भी बीस हजार के आसपास है और आप एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन परचेस करने का सोच रहे हैं तो realme की तरफ से 19 मार्च को इंडियन मार्केट के अंदर एक नया स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है, जिसका नाम रहेगा realme Narzo 70 Pro 5G smartphone, जिसमें आपको ऐसे ऐसे एडवांस फीचर्स देखने को मिलेंगे जो कि 30 से चालीस हजार की प्राइस सेगमेंट वाले स्मार्टफोन्स में भी देखने को नहीं मिलते। अब हालांकि दोस्तों यह स्मार्टफोन रिसेंटली इंडिया में लॉन्च हुए Realme 12 plus 5G smartphone का ही रीब्रांडेड वर्जन रहेगा, लेकिन काफी कुछ दोस्तों इस फोन के अंदर realme की तरफ से अपग्रेड्स किए गए हैं जो कि डेफिनेटली आपको पसंद आने वाले हैं। सो इस फोन के बारे में दोस्तों कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ चुकी है। सो आज के इस वीडियो में दोस्तों अनबॉक्सिंग टाइप में हम बात करेंगे इस फोन के सभी स्पेक्स के बारे में। इसके साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि यह स्मार्टफोन आपको इंडियन मार्केट के अंदर किस प्राइसिंग पर देखने को मिल सकता है। तो स्वागत आप सबका tech roj पर, जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। सो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि realme की नार्जो सीरीज एक मिड रेंज सेगमेंट की सीरीज है, जिसमें realme की तरफ से लॉन्च हुए स्मार्टफोन ही आपको रीब्रांडेड होकर देखने को मिलते हैं। अब realme की नार्जो सीरीज के अंदर एक नया स्मार्टफोन मार्केट के अंदर आने वाला है, जिसका नाम रहेगा realme Narzo 70 Pro 5G smartphone. तो फटाफट से बात करते हैं दोस्तों इस फोन के सभी फीचर्स के बारे में और देखते हैं इसकी Realme 12 plus 5G smartphone से क्या कुछ अपग्रेड्स यहाँ पर किए गए हैं। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर इस फोन की जो डिजाइन है वो निकल कर सामने आ चुकी है। इसके बैक साइड में गाइस आपको स्टाइलिश ग्लास की बॉडी देखने को मिलती है, साथ ही एक सर्कल शेप के अंदर triple camera setup flash light के सपोर्ट के साथ में आएगा। वहीं फ्रंट साइड में दोस्तों एक फ्लैट डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी जो कि पंच होल के कटआउट के साथ में दी गई है। सो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन का डिजाइन आपको काफी स्टाइलिश देखने को मिलेगा और डेफिनेटली काफी कमाल की हैंड फीलिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.67 इंचेस की एक फ्लैट एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आएगी। साथ ही 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको दिया जाएगा। तो ब्राइटनेस और कलर्स वगैरह दोस्तों डिस्प्ले में काफी बढ़िया रहने वाले हैं। अगर आपको वीडियो कंटेंट वगैरह देखने का ज्यादा शौक है तो डेफिनेटली गाइस काफी कमाल का व्यू एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 7050 चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि गेमिंग सीरीज का चिपसेट है और काफी कमाल की गाइस यहाँ पर आप गेमिंग कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कोई भी टास्क को आप इजिली यहाँ पर कंप्लीट कर पाएंगे। वहीं इस फोन में दोस्तों आपको एट जीबी की रैम देखने को मिलेगी जो कि टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक की स्टोरेज के साथ में आएगी। अगर नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसका मेन सेंसर रहेगा 50 मेगापिक्सल का जो कि सोनी की तरफ से IMX 890 sensor होगा। साथ ही OIS का सपोर्ट भी गाइस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। वहीं 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens and 2 megapixel का मैक्रो सेंसर यहाँ पर आपको मिलने वाला है। अगर स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे के बारे में बात करते हैं तो फ्रंट साइड में गाइस यहाँ पर आपको एक पंच होल का कटआउट देखने को मिलता है, जिसमें 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा यहाँ पर आपको दिया जाएगा, जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर पाएंगे।
तो कैमरा सेटअप दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर काफी डिसेंट दिया गया है। 4K रेजोल्यूशन में 30 एफपीएस पर यहाँ पर आप वीडियो रिकॉर्डिंग इजीली कर सकते हैं। अगर कैमरे के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन के बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है जो कि 67 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी। तो बैटरी दोस्तों काफी बड़ी रहने वाली है, तो बैटरी बैकअप भी काफी कमाल का यहाँ पर आपको मिलेगा। साथ ही 67 वाट की फास्ट चार्जिंग है तो काफी जल्दी स्मार्टफोन को चार्ज भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। अगर स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर सपोर्ट ऑन स्क्रीन देखने को मिलेगा। साथ ही टाइप सी के सपोर्ट के साथ साथ एनएफसी का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। वहीं realme के इस फोन में दोस्तों आपको एक नया एडवांस फीचर देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा एयर जेस्चर। इस फीचर में दोस्तों स्मार्टफोन को आप बिना टच किए यूजर इंटरफेस को नेविगेट कर सकते हैं। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पर वर्क करता है तो काफी कमाल की स्पीड यहाँ पर आपको 5G कनेक्टिविटी के साथ में देखने को मिलेगी। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में, तो फोन की प्राइसिंग हो सकती है लगभग 18 से उन्नीस हजार के आसपास। इसके साथ ही ये स्मार्टफोन 19 मार्च को इंडिया के अंदर लॉन्च होने वाला है। सो इसी थी सारी information realme Narzo 70 Pro 5G smartphone के सभी फीचर्स के बारे में। आप हमें बताइए कि आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट होगा तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलते रहे। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए good bye, have a nice day.